कितना भी बोल लो वो नहीं आएगा कितना भी समझा लो तुम नहीं सुधरोगे कितना भी रोग लो मैं जरूर जाओंगा कितना भी कोशिश कर लो वो हाँ नहीं कहेगा इस तरह के sentences अक्सर हमें अपनी daily life में बोलने होते हैं इनको English में बोलने के लिए no matter how much का use किया जाता है no matter how much का use उस sense में किया जाता है जब हमें बोलना हो कितना भी या फिर चाहें कितना भी दोनों का एक ही मतलब है इसके rule के लिए सबसे पहले मोला जाता है no matter how much और उसके बाद बोला जाता है subject subject के बाद verb और verb के बाद बोला जाता है अपना complete sentence जो भी आपको बोलना है अगर subject plural है तो verb की first form का use होगा और अगर subject singular है तो verb में S या फिर ES लगाया जाएगा जो की present indefinite tense में होता है चलिए इसको और अच्छी तरह से समझने के लिए इसके कुछ examples देख लेते हैं कितना भी बोलो लेकिन वो नहीं आएगा no matter how much you speak but he will not come कितना भी रोलो मैं हा नहीं कहूंगा no matter how much you cry I will not say yes कितना भी सतालो तुम मुझे लेकिन मैं तुम्हें प्यार करना नहीं छोड़ूंगा no matter how much you hurt me but I will not stop loving you कितना भी लड़लें लेकिन हम एक दूसरे के बिना नहीं जी सकते no matter how much we fight but we can't leave without each other कितना भी खालें लेकिन इससे मन नहीं भर सकता no matter how much we eat but we can't get enough of this can't get enough का मतलब होता है किसी चीज़ से मन ना भर सकना इस पर हमने अल्रेडी एक वीडियो बनाया हुआ है उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है कितना भी समझा लें लेकिन तुम नहीं सुधर होगे no matter how much we make you understand but you will not mend your ways mend your ways का मतलब होता है सुधरना so guys one sentence to all of you चाहें कितना भी कह लो वो नहीं सुनेगा आपको इस sentence English में translate करना है और हमेशा की तरह comment में लिखना है देखते हैं कितने लोग सही translate करते हैं best of luck so guys आज की इस वीडियो में बस इतना ही I hope कि आपको वीडियो पसंद आ होगा और आपको इस structure का use भी अच्छे से समझ में आ होगा अगर आपको हलका सा भी कोई doubt हो तो आप comment करके जरूर पूछें तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए lesson के साथ Till then take care